हम चक्टर मंदर और नारायन हेम चंद्र जो है वो गांदी जी के जीवन के एक मुख्य पात्र है और गांदी जी ने अपने जीवन को ध्यान में रखकर बहुत सारी बुक्स लिखी है और इसमें जो जग प्रसिद्ध हुई ऐसी बुक का नाम था तरी सत्यना प्रयोगों हम ऐसां कई आयरोग ने नाम दिया था हार पट्रेнокतर गांदी जी ना उसको नाम क्या दिया था सत्यनाप्रयोगों है इस पर कैरेकटरें नारायन हेम-चंत्र नारायन हेम-चंद्र कौन है तो नारायणहेंचंद्र वो एक बहुत ही अच्छे लेकाग है जो इंडिया में थे पर गांधी जी के साथ उसका कैसा मेल मिला भूआ वो बताया जा रहा है तो गांधी जी का नाम पूरा है मोहंदास करमचन गांधी तेक है? गांधी जी का पूरा नाम क्या है? मोहंदास करमचन गांधी तो मोहंदास करमचन गांधी नो जिन्मत है यो परबंदर मा माता नुनामतु पुदडी भाई पिता जी नुनामतु करमचन गांधी तो इनुनामतु कस्तुरबा आगर परबंदर से बड़ाए खतम करके राज़कोट गए राज़कोट से भावनगर गए और भावनगर के बाद इंग्लेंड में जाकर उसने बैरिस्टर उस वक्त लोग पढ़ करते थे उसकी पद भी प्राप्त की यानि कि वह एक लॉयर निकि वकील आत्मा व्योसान में इसके बाद आगे वो आफरिका गए फिर इंडिया आए और भारत में आए के उसने सत्याग्रा के हमें आजादी दिलाई उसके लिए उसने बहुत सारे सत्याग्रा के अंदर भारत का रख्षन के लिए अंग्लेंजों के सामने लड़े। प्रिगादी भारत आविया ने भारत मां स्वतंतता आंदोलन कार्य शुरू किया उसमें सबसे अच्छा था अश्च पुष्चता यानिकी अंटचेबलिटी और दूसरा था असहकार आंदोलन वोलन नौन कॉपरिटीव मुमेंट उसकी जो बुक्स है उसके अंदर हरीजन, नवजीवन, यंग इंडिया आ पत्र सामाईकों उसने लेखनो संपाधन किया पर जो बुक है वो है हिंद स्वराज, परवी केडवनी, केडवनी नोकोईडो, नीती नाशने मारगे, त्याग मूर्दी, आयना नौन पात्र पुस्तकों तो जो थी वदारे, जे विश्वनी बद्दीज भाषव में ट्रांस्लेट हुआ है, उसका नाम है सत्यना प्रियोगो या पिल आत्मे रठा, आज हमारे बीच में गांदी जी अक्षर देह, मलब शब्दों के द्वारा जिन्दा है, अब हम यहाँ पर इस जप्टर में जो बा अच्छी भाषण, निकी हिंदी आती है, दूसरी गुजराती भी आती है, तीसरी मराथी भी आती है, और चौथी बंगला, यनिकी बेंगोली भाषण भी आती है, तो यह सारी भाषण उसने इसलिए सिखी कि उसको ट्रांस्टिशन करना सिखना था, उसने बहुत सारी बु मैनिंग के साथ क्या बात होती है आ अर्सामा स्वरगस्त नाराणहें चंद्र विलायत मा वियाता लेकर तरीके तेम singles नाममें सांबड़ी हो तेम्नु नेशनलि इंडीयन एसोशेशन नेशनल का एं इंडीयन का ऑई एसोशेशन का ए यानि कि निया मा मिस मैनिंग ने क्या उमर्यो हो तो मिस मैनिंग जानता आता कि मने बधानी साथे भड़ता नो तो आवर तो मिस मैनिग को पता था कि यह जो गांदी जी है उसको सब के साथ गुलना मिलना इतना पसंद नहीं आता है इसलिए अगर ये association के अंदर उसको मैं बुलाओंगी तो बहुत साथ बैटेंगे, बातचीत करें ये वो थोड़ा उसका माइन फ्रेश होगा इसलिए मिस मैनिम ने गांधी जी को इस association में बुलाया कोई बोलाओंगे तो बाकी वो बलो ने मारी शांती पली ते अर्सामा नारान हेम चंद्रचार्यनी मारी ओलखान गरावी नारान हेम चंद्रचन्दर अंग्रेजी नोटो अगर तो तिमनों पोशाक एकदम विचित रहतो पोशा आप जो होता है यानि की कपड़ आए जो पैन आवा वो दिखने में तो ठीक ठाक थे पर सबसे ज़्यादा अलग इसले लगते थे क्योंतो उसके कपड़े बहुत विचित्र होते थे आप अगर इसमाल किया पोशा विचित्र होतो बेडोड पाटनूम पेरी होते कपड़े में जो पैन्ट होता है उसमें कोई भी डंगड़ा नहीं था उपर चोड़ाए गये लो ताटलो मेलो औने बदामी रंग नो कोट अतो नेक्टाई गड़ा माझे टाई पेरे सि घाटनूम अनेक्टम बैडोल विनामनों हतो डोल विनामना खेरे फुमता वारी उन्नी गुठेली टोपी हने लाम भी दाड़ी राखी होः आवा आता नाराण हेम चंद्र गारे पहली वखर गांधी जीनी मुलाकार नाराणहेम चंद्र साथे थाए गारे आवा एकना विचित्र टाइपना लागता आता अने ना कारणे ये बद्दा थी अलगतरी आउता आता आप गांधी जी ये नाराणहेम चंद्र ना घणा पुस्त को वाँ चेला लगांधी जी तरह तरह तक्ते ओड़ गिया अच्छा आतम ये नाराणहेम चंद्र अब शरीर बता थे कैसे दिखते जे एक वड़ियू सिंगल पसली थोड़े ठिंगने बटके थे कही ये तो चाले मोग उपर शिलीना डाग मलग डोट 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 जैसा होता है वो चेहरो गोल नाक नहीं अनिदार या नहीं चीबू मलग चाइनीज का जो तरह बैठा हुआ उसको चीबू ना कहता है और नुकिला भी नहीं था हुआ चिपकाव भी नहीं था दाड़ी उपर हाथ हमेशा गुल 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 गुमता रह था इस तरह से उसका दिखने में थे बद्धा फुल भटाग लोको वच्चे नारा नहीं चंद्र एक्दम विच्चित्र लागता हा था बने बद्धा थी नोखा मलब सबसे अलग तरके आ जाते थे त्यार्यग्ण वेश्चित्र लागते लेख आपनूं नाम में बहुं आखली को चैसे ऐलों आपनाम एंटानों पनाम । मनमा आच्चिया आखे आप you स्टोर स्ट्रीट में या. अच्छा, तो तो मैं बनने आपढ़ी बनाता. पाड़ी मुटमें वी बाद आपडे मालब इस समां चाने सकते हुआप़ी. इस तरह से नाराणहें चंद्राचारिय और गांधी जी का फाइनल हुआ कि कहां पर हमें इले सिखनी है तो मैंने इस सामने से उसको बोल दिया गांधी जी कहता है कि ना ना हुँ तमा रहती है आविज आश अमारी करने पार्ट शाड़ा छे नू ले तो आविश ए समय माचन है इंग्लिश ग्रामर जो है वो एक ही बुक से पढ़ टेक है उस बुक का नाम था पार्ट माला और उस और रिजन पाइनल हुआ कि एंगरी जी सीखना है अमे वक्षत मुकरर करें वक्षत बुले तो समय फिक्स किया अमारी वच्चे स्नेहनी गांट बंदा आए प्यार से मित्रता हुई नाराण हेम चंद्रे ने ग्रामर व्याकरन मुद्दल नो आवड़े मुद्दल करतें तो इस तरह से उल्ठा-उल्ठा करते अ के टला बढ़ा विनो दॉक्षत को लूदा बचाब्राइस विन्यमें पिजाए देवा हाता हुँझे इस्के साथ कईसा रहा वेले में अल्प बहुत ही थोड़ा सा ए ग्रामर का नौलेश था पर फिर भी वो कई मोही जाय देवा नहीं था तो मिन्हें व्याकरण नहीं आ रहे हैं इस बात के इसको कोई भी शरम नहीं थी ठीक है नहीं आता तो नहीं आता है पर जब आप एहम रखोगे कि मेरे को आता नहीं ह देता है जब सीखने जाओं तो छोटे बच्चों की तरह बन जाओ किया मुझे कुछ नहीं आता है मैं ब्लैक बोर्ड हूं आप कुछ भी लिख सकते हो पर आप बराबरा ब्लैक बोर्ड लेके जाओगे तो उसनों कुछ लिख पाएंगे नहीं इस तरह से भले उमर में अच्छे तरह से सिखते थे हूं कई तमारी जे मिशाण मां शिख्यो नथी मने मारा विचारों जणाओं मां व्याक्रनी जरूर नथी जणाई जो तमने बंगाडी आवडे छे हो मुझे बोलते थे आपको बेंगोली आती है नहीं आती मैं मेरेको बेंगोली आती है दिखो पर अपको बेंगोली आती है निगो घंगोली आती है तो मेरेको तो नहीं आती in ल्हों ज़े आती ह। थेको मुझे बंगाली मने आवरे थे अन्ये ये बंगाली ने काहने मैं बंगाल मुझी और मर्शी, देवंद्रिना, टैगोरना, पुष्टकनो, तरजुमे, तरजुम मलब ट्रांसलेशन, मैंने गुजराती की प्रजागों करकर के दिये थे, तो कि अगर इस दुनिया में बहुत अच्छे-ची बुक्स है, और बुक्स का अगर सही ट्रांसलेशन अगर दुनिया को मि ट्रांसलेशन वी तो कितने सारे लोगों के पास इसका नॉलेज गया, इस तरह से ये मर्शी देवंद्रिना टैगोर जो बंगाल में, बंगाली भाशा में लिखते थे, उसके अंदर ट्रांसलेशन करके पूरे दुनिया के लोगों को देखते थे, येवन गुजराती में लिखके गुजराती प्रजा को भी देते थे, मारे तो घणी भाशा माती गुजराती प्रजाने तरजु माप पाजे, तो बहुत सारी भाशा सिखनी है, सब का ट्रांसलेशन करके मुझे गुजराती को सिखाना है, ते करवा माहूं, शब्दार थो ने थी वड़क तो, वही हिंदी की जगा, अगर मैं गुजराती में उसको करे, ट्रांसलेट करके, तो मैं कॉमेडी वर्जन लगेगा पूरा, है न, ओ गुजराती वाली हमारी भूई आई थे, उसका नाम क्या था, चल्लो थी वर्जन, अब उसको हिंदी में कन्वर्ट करके देखेंगे, तो महत्व होता है, पर तो ये कहते हैं, कि वो शब्दार्थ ने नहीं जाता है, बस उसका मिनिंग सही तरह से सेट हो जा, इस तरह से ट्रांसलेट करता है, भावार था पूछो, एटले मने संतोश था है, मारी पछी विजाने भले वधारे आपे, उन तो वगर व्याकराने मरा आठी जान, हिंदी जान, अन्य अवे अंग्रेजी पन जानतो थे, मारे तो शब्द बंडार जुए छे, तमें एम न जानता के एकला अंग्रेजी न तूँ संतोश था है है, अभी तो मारे फ्रांस जावानूं छे, मैं फ्रेंच जाओंगा, और फ्रेंच जाके वाँपा म जर्मनी सिखूंगा, है न, अंग्रेजी आपके पास सिख रहा हूं, इस तरह से इसको अपने जीवन के अंदर सब कुछ सीखने का ही मन था, और वो था ज्यादा तर भाशाओं का नौलेज, आम नारायन हें चंदरनी धारा चालती रहती, भाशाओं जानवानूं, ये आगे उसको तो अभी अमेरिका में भी जाना है, फ्रेंच जाना है, फ्रेंच सिखनी है, तो ये थे हमारे मस्त मॉला, और किर जैसे, कौन थे, नारायन हें चंदरा, आगे क्या लिखा है, आम नारायन हें चंदरनी धारा चालती, भाशाओं जानवानों उने मुसापरी अभर आपार है तो में पने छेडीने कीदू तो एक काम करूं ने अंग्रेजी सिखो छो तो अंग्रेजी सिखी ने तम्हें अमेरिका पन जवाना जरूर ज़े खें ने अमेरिका तो एकदम नभी दुनिया जो यावी ना तो यह पाँचो जाओ पर तमारी पासे पाइसा छे जान्द जीए की जुँचे, फ़ला मारे पईसाने शुंकां, मारे त्यां क्या टिक टाप करवीने जभू छे, दिखावा करके हाइफाइ लग्सिर्स लाइट स्टाइल के साथ मैं नहीं जीवता हूं, क्या हाइफाइ कपड़े, हाइफाइ चीज लेके मैं गूमता हूं, मार पुस्तो को माती जेता हैं मने छे, ते अन्य थोड़ू जुमारा मित्रो मने आपे छे, बस, मारे देर क्यों कांग, है ना, अन्य हूं तो थर्ड ग्लास, मलब तीसरा वर्ग मा जनारो मानस छो, अम एरी कांग, डेक मापन जो शीप होता है, उसमें बहुं सारे अले अले अ प्रकार के वो बॉक्स वाला शीप आता है, इसके में बहुं सारा सामान है, वो बेजा जाता है, उसको डेक, डेक यार कहते है, बोला मैं उसमें बैढ़के भी चला जाओगा, मुझे को इसमें शरम नहीं है, आम नाराण हेम चंदरनी साथगाई तो तिमनी पोता नहीं जत करता है, जादा उसको बरोसा था, ऐसे देख तो एकदम सिंपल साधे इंसान का है, कभी गमन नहीं कोई भी चीज़ का, आगे बढ़ाता है, नाराण हेम चंदरनी साथी, बहुती साथी हाती, एते अमनी, एमनी निखालसता पर तिटलिश, क्यारे अभिमान हो तू, पोतान आमारी वच्चे है, अंडलाइन करना, विचार और आचार, साम्मिय हता, आचार बोले तो हमारा कल्चर और विचार, मलव हमारे ठिंकिंग, युदोनों बहुत मेंजोते थे, मेरे वान डारा नहीं चंदरने, एनन नो आहार करिए, मास आहार नहीं, एनन नो आहार करता, ब वहां की जो currency है उसके अंदर से ही सारा का सारा खाना बगरा बनाता था उसमें अलगलर प्रकार की हुँ ये वड़ा ए तेमनी को टडी है जा उग मारी को टडी सार्थ वहवां करें ये वहां देशी डब से बिना कोई संकूष से संतूष से अच्छी एतरा से खाना बनाते है। लब बार्टर सिस्टम आप मेरे ले सब्जी ले आना मैं आके ले दाल ले आऊँगा। आप रोटी बनाना मैं सूप बना लोगा। अनुमारी वानगी मने चखाड़े इस तरह से दाल जो था नहीं हो बहुत जोड़ा थी और वो कभी-कभी सूप। इस तरह से हमारा खाना ब यह जो है ना पूरा का पूरा वो लिया गया है सत्यना प्रयोग। गांदी जी की नवल रथा है। उसमें से लिया गया है। क्या बताते हैं आगे। कहते हैं आँ ए समये इंगलेल के अंदर कार्डिनल मैनिंग नाम नूँ बहुत सब ना मुखे, सब बहुत पॉपिलर बन जौनबंस और काडिनल ने मिल कर वहां पर एक प्रयास किया है। वहां पर जो गोदी लौकों उन लोगों की धाता, मजबूर लोगों उन्हें स्ट्राइब घरल कोदे elaborать, इसने इंगा उसर्भके का हम न homemade दोकु फॉल्ट चल रहा था पैसे वालों को भी प्रॉब्लक चल रहा था और बाकी सब को भी तो वहां पर कार्डिनल मैनिंग नाम का एक बनता था उसने और दूसरे थे जॉन बंस इन दोनों ने मिलकर ये जो हड़ताल थी गोदिना मुझदुरूनी हड़ताल उसको रुखवा दी और उसके सुना कि वहने बताया कि कुछ नहीं यहां पर एक कार्डिनल मैनिंग करके बहुत पॉपिलर बंदा है और एक जॉन बंस है उसने यहां पर जो गोदी के मजदूर के अरताल बंद करवा दी और कितना सारा फाइदा तबार अरे वां ये तो साधू पुरुष मानस चाहिए ऐसे इंसान पूर्ण मिलना चाहिए मारे मलू जोई तो मैं आसे ने के जो अच्छा ये तो बो मोटा मांस हो जए तुमने क्या मर्स है उधोड़े आप तुमे लेंगे पुला हूं तो ने बताऊं ने एंकर तारे छे ने मारा नामेने कागल लग पाना उन लेखव चू एस अंग्रेजिम में बाद करता नां थी आवर तु इसले दूभाशिया का मलो होता है ट्रांसलेटर ट्रांसलेटर क्यों लेखो से गांदीजी तू भी मेरे साथ आएगा तुमें भी आना पुलेगा लो मैं भी तो क्या हाँ आँ डार की के इस तरह से गांदीजी ने लेटर में प्रकार नोग आगर लख्यों, कार्डिनल मेनिमना बेत्रन दाहाडानी अंदर एक पत्ता माँ वापे से उत्तराया, थेड़े मैंने मलवानों समय आपयो, वर अमने फाइनल किया, वाप मिलने जानेगा, अब इतने बड़े बंदें, अच्छे कपड़े पैणके जाना च कोई चेंजिज नहीं, कोई पैंट, कोट, कोट, कोई टोपी, कोई दाड़ी, एज कोट, मैं विनोत करियो, मैं हसता हसता कि यह क्या है, थोड़े तो अच्छे कपड़े पैणो, उसने बहुत ही अच्छा जगाप दिया, कि तम्या सुध्रेला लोगों चेने बहुत बिक्क महापुरुष होई ने, वो कोई दिवस तमारा पूश्यात मलब कपड़े के सामने नहीं देखते हैं, उतो आपके रदई को चेक करते हैं, हमें काड़ीनला महल मां पहुंश चया, मकान महल जो हो तू, या कह सकते हैं, महल मकान जो हो तू, हमें बैठा, तरह तक ते एक सु फिर हमारी बाच्चित चालो हुई, बाच्चित के अंदर वो इंग्लिश में बाते कर रहें, और ये बैस आपको इंग्लिश आती नहीं, इसलिए मैं ट्रांसेंट करता रहां, याने कहीं हूँ, कि मारे आपनो वधारे नथी वक्षत लेओ, किसने कहां, नारे नहीं हें च अच्छा कार्य करते हो, दुनिया मा सादू पुरुष ना दर्शन करना मेरा रिवाज है, मेरी ये हैबिट है, ऐसे हूँ, आपको थोड़ी तस्दी, मलब आपको थोड़ी तकलीप देना आया हूँ, आपको मिलने आ गया, आपको दोर टाइम विर्स करने के लिए, आव आ आविया छो, दे थिऊं राजी धायो छू, उमेद राखो छू के तमने यहीनों वस्वाट अनुपुड आऊशे, यहीना लोकोले तमने ओलखान कर्शो, इश्वर तमारू बलू करे, आम कांटिनल गुल्या, खुबाद है, आमे चाल लिआ गया, आपने डर्पोग लोगो अब छें, कोंट नमस्वास समझें, क्या मनस्या आपने ओलवा नहीं ते, जो आसानी ते मरी शक्तिया आपने, पढू आपने तो आमछे, गांधी जी आवा था, इंगलेंड न यनंदर जारे रहता, तो अपना घार हो चेंज करते रहते था, ऊचली एसा हो जारते और नो हो ग pillar, अब me бл GRA हो गिया कि नाररान हेम चंड्रा गां दिजी मिला करे डिग्ति करा एक जगए पर नहीं थे तो वहां पर अलग हो गई थोड़ा पर गेशनतあ समय के बार एक वना वया वा पिस से नारान हेम चंड्रा दूथी ओने पहरण तो मेरी जो घर की मालकिन थी घर धनी आणी ये बारणु गाड़ी ये भी नी मलवो डर गे ये कोन है दोती हो लूंगी पेंगे आगया है पता निक ये मारी पांस है आगी मारा घर मा तो मुँँ बहुत बदल ले आता है वाचनार तो पता आसा है अने बोली कोई गांड़ा जिवो मानस तमने मलवा मागे छे तो दरगिया पता नहीं कोन होगा उदरवा जे पर गए उतो नारा ढहें जिंद्रने जोया हो तो आगो बलब आस्चे चकित रहागी है एना मुख उपर ना रोजना हास्चे सिवाय विजु कई ना मुख उपर न तो आपको कनड़गत नहीं किया तो बच्चे आपको गांडा-गाडा के क्या पत्तर पत्तर नहीं हो आ रहे किया थो ला हाँ हा यह मारी पाचल दोडता आ था तो मैं कहा जान मूँ आज़ी जवाब बतो शांत जवाब नारा इन्हें चंद्र थोड़ा मास विलायत मा रहि प्रेंच अभ्यास आदरियो फ्रेंच ना कुस्त को ना ट्रांसेशन शलू किया तेने तरजुमों तपास्वानों फूर्टू फ्रेंच मने आवर्टू तेथी तेवो कोई जोई जवा माटे कहीं में जोई हुग अने तरजुमों नो अतो पकेवाद भावार था तो छेवके तेम चेया ने अमेरिका जुआनो पर नीष्चे पार पाड़ीओ। मुसिबत एमाहा मुसिबत भावज अने डेकनाда 305 ने डिकिन में तेसे ताई अंमेरिका गया। दोत्युने पेरेंट पेरें त्या निकलका पर त्याना अमेरिकाना जे लोग को यह जनी पर तहुमर आरोब लगायों क्या तो असब्य पोशा पेरेंड आछे मारू स्मरण केवु छे पार्चल्दी तो छुटी गईू अण हाँ आवा ता आपना सरस्मजाना ट्रांस्रेटर एक सारायवा लेख नाम छे नारायन एम चंद्र गांधिजी ना सारायवा लेख